नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है पाँच दिसंबर, सोमवार दोपहर सवा एक बजे राजस्थान की बड़ी खबरें। सबसे पहले एक नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस पर। सरदार शहर में उपचुनाव के लिए वोटिंग शुरू, आठ को आएगा नतीजा। गुजरात चुनाव, मोदी ने साबरमती में डाला vote. Dibrugarh university ragging case के मुख्य आरोपी का सरेंडर। वर्ल्ड हेरिटेज शिमला कालका ट्रैक पर दौड़ने वाली टॉय ट्रेन नए लुक में। शराब ठेकेदार यूनियन प्रदेशाध्यक्ष पुलिस हिरासत में। और अब खबरें विस्तार से। चूरू जिले के सरदार शहर विधानसभा सीट के उपचुनाव के लिए वोटिंग शुरू हो गई है। उपचुनाव यूं तो केवल एक सीट पर है, लेकिन यहाँ चुनाव त्रिकोणीय संघर्ष में बदलने से रोमांचक जरूर हो गया है। सरदार शहर में कांग्रेस और भाजपा को आरएलपी कड़ी टक्कर दे रही है। तीनों ही पार्टियों और उनके नेताओं का दावा है कि वो चुनाव जीत रहे हैं, लेकिन इसका अनुमान कोई नहीं लगा सकता कि जनता किसको जिताएगी। गुजरात में विधानसभा चुनाव के दूसरे फेज के लिए वोटिंग शुरू हो गई है। उत्तर और मध्य गुजरात के चौदह जिलों की तिरानवे सीटों पर सुबह आठ से शाम के पाँच बजे तक मतदान होगा। दूसरे फेज में करीब ढाई करोड़ मतदाता आठ सौ तैंतीस कैंडिडेट्स की किस्मत का फैसला करेंगे। पीएम नरेंद्र मोदी ने अहमदाबाद के राणीप इलाके में बने पोलिंग बूथ में मतदान किया। पीएम जब मतदान करने रानी पहुंचे तो ढोल नगाड़ों से उनका स्वागत किया गया। डिब्रूगढ़ यूनिवर्सिटी रैगिंग मामले के मुख्य आरोपी राहुल छेत्री ने सोमवार सुबह असम पुलिस के सामने सरेंडर कर दिया। पुलिस ने छेत्री को गिरफ्तार कर लिया है, जो 27 नवंबर से लापता था। डिब्रूगढ़ एसपी श्वेतांक मिश्रा के मुताबिक राहुल ने तिनसुकिया जिले के लेखपानी पुलिस स्टेशन में सरेंडर किया है। गौरतलब है कि गवर्नमेंट डिब्रूगढ़ यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट आनंद शर्मा ने सीनियर्स की रैगिंग से परेशान होकर 27 नवंबर को हॉस्टल की दूसरी मंजिल से छलांग लगा दी थी। वर्ल्ड हेरिटेज शिमला कालका ट्रैक पर दौड़ने वाली टॉय ट्रेन नए साल में नए लुक में नजर आएगी। यात्री विस्टाडोम कोच वाले ट्रेन के सफर का आनंद ले सकेंगे। कपूरथला रेल कोच फैक्ट्री में 30 नए विस्टाडोम कोच बन रहे हैं, जिनका काम आखिरी चरण में है। ऐसे में कुछ विस्टाडोम कोच दिसंबर के आखिरी में बनकर तैयार हो जाएंगे। विस्टाडोम कोच की खिड़कियां और छत पूरी तरह से कांच के बने होते हैं। इनमें स्टील रेलिंग भी लगी होती है, जिससे ये और भी खूबसूरत दिखते हैं। टोंक के सदर थाना पुलिस ने सिरोली मोड़ के पास से शांति भंग के आरोप में शराब ठेकेदार यूनियन प्रदेश अध्यक्ष पंकज धनखड़ को शनिवार देर रात हिरासत में लिया। मामले को लेकर रविवार सुबह राज्यसभा सांसद डॉक्टर किरोड़ी लाल मीणा सदर थाना पहुंचे। इस दौरान डॉक्टर किरोड़ी लाल मीणा के साथ शराब कारोबारी भी थाने पहुंचे और पुलिस प्रशासन के खिलाफ जमकर नारेबाजी की। डॉक्टर मीणा ने बताया कि अपने अधिकारों और हितों की रक्षा के लिए संघर्ष करना, किसी का विरोध करना, ये देश की जनता का लोकतांत्रिक अधिकार है। जालौर के सिरे मंदिर धाम पर महारुद्र यज्ञ व पीर शांतिनाथ महाराज का तृतीय भंडारा चल रहा है। इस कार्यक्रम के चौथे दिन शनिवार को देश प्रदेश से आए संतों ने नाथ जी के भजनों से भक्तों को भक्ति के रंग में रंग दिया। इस दौरान यज्ञ में वैदिक मंत्रोच्चार के साथ यजमानों ने आहुतियां दी। प्रशासनिक अधिकारियों ने सिरे मंदिर धाम पर पहुंचकर नाथ जी के प्रति श्रद्धा प्रकट की। जालौर शहर से तीन किलोमीटर दूर स्थित कणियागिरी पर्वत महारुद्र यज्ञ में बड़ी संख्या में श्रद्धालु पहुंच रहे हैं।
सौ करोड़ रुपए के बजट वाले जयपुर के एसएमएस मेडिकल कॉलेज के पास ब्लड वैन ठीक कराने के लिए पचास हजार रुपये नहीं है। इसका असर यह है कि रक्तदान शिविरों में एकत्र होने वाला खून निजी ब्लड बैंकों में भेजा जा रहा है। इसका कारण सरकारी अस्पताल के मरीजों को खून मिलने में काफी परेशानी का सामना करना पड़ता है। वैन ठीक कराने के लिए ब्लड बैंक के अधिकारियों ने एसएमएस प्रशासन को 11 पत्र भेजे हैं, लेकिन हर बार बजट की व्यवस्था करने की बात कही जाती है। राजस्थान माध्यमिक शिक्षा निदेशालय ने पिछले आठ दिनों में प्रदेश के 106 प्रधानाचार्यों और व्याख्याताओं के तबादलों की दो सूचियां जारी की। ये आदेश इन दिनों विभाग में चर्चा का विषय बने हुए हैं। निदेशालय ने पहली सूची 28 नवंबर को 20 प्रधानाचार्यों और दूसरी सूची छियासी व्याख्याताओं के तबादलों की 30 नवंबर को जारी की। चौंकाने वाली बात यह है कि दोनों तबादला सूचियां प्रदेश के शिक्षा राज्य मंत्री जाहिदा खान के विधानसभा क्षेत्र कामा में प्रधानाचार्यों और व्याख्याताओं के खाली पदों को भरने के लिए जारी की गई है। बॉलीवुड एक्ट्रेस हंसिका मोटवानी रविवार को बॉयफ्रेंड सोहेल कथूरिया के साथ शादी के बंधन में बंध गई। दोनों ने एक दूसरे को ऐतिहासिक मुंडोता फोर्ट में वरमाला पहनाई। हंसिका रेड ब्राइडल लहंगे में नजर आई, सोहेल ऑफ वाइट शेरवानी पहने दिखे। इस दौरान हंसिका और सोहेल की शादी में पहुंचे खास मेहमानों को खाने में राजस्थानी व्यंजन भी परोसे गए। इससे पहले दोपहर में मुंडोता पैलेस में हल्दी सेरेमनी का आयोजन किया गया। रोडवेज बसों में यात्री डेबिट क्रेडिट कार्ड से टिकट खरीद सकेंगे। एसबीआई के प्रस्ताव पर सैद्धांतिक सहमति बन चुकी है और जल्द ही ये सुविधा शुरू हो जाएगी। भुगतान किसी भी बैंक के डेबिट क्रेडिट से हो सकेगा। ये सुविधा लागू होने के बाद इन यात्रियों को अलग से टिकट जारी नहीं होगा। हालांकि ऑनलाइन भुगतान पर यात्री को कुछ अतिरिक्त चार्ज देना होगा। इसमें डेबिट कार्ड से भुगतान करने पर सौ रुपये पर चार रुपये और क्रेडिट कार्ड से सौ रुपये पर नौ रुपये अतिरिक्त देने होंगे। मशीनों से किए जाने वाला भुगतान रोडवेज के खाते में आएगा। स्कैन से भुगतान पर चार्ज नहीं लगेगा। राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा अब 8 दिसंबर को कोटा शहर में रहेगी। राहुल गांधी कोटा शहर में करीब 24 किलोमीटर पैदल चलेंगे। पहले यात्रा 9 दिसंबर को कोटा शहर में पहुंचनी थी, लेकिन इसमें अब बदलाव किया गया है। 8 दिसंबर को राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा जगपुरा से शुरू होगी। सुबह तकरीबन 10 बजे ये यात्रा नयापुरा के उम्मेद सिंह स्टेडियम पहुंचेगी, जहां पर उनके लंच का कार्यक्रम है। यहां लंच के बाद में राहुल गांधी मीडिया से रूबरू होंगे। वहीं यात्रा के राजस्थान में प्रवेश करने पर दिग्विजय सिंह समेत कांग्रेस के बड़े नेता भी कोटा एयरपोर्ट पहुंचे हैं। यूपी की मैनपुरी लोकसभा सीट और रामपुर खतौली विधानसभा सीट पर मतदान डाले जा रहे हैं। इस चुनाव को 2024 में होने वाले लोकसभा चुनाव के सेमीफाइनल की तरह देखा जा रहा है। एक तरफ मैनपुरी सीट का रिजल्ट देश की राजनीति में सपा प्रमुख अखिलेश यादव का राजनीतिक कद तय करेगा, तो दूसरी तरफ रामपुर सीट आजम खान के परिवार की राजनीति का भविष्य तय करेगी। वहीं मुजफ्फरनगर की खतौली सीट पर भाजपा अपना वर्चस्व बनाए रखना चाहती है। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।
अगर आप भी अपने आसपास की छोटी बड़ी और महत्वपूर्ण खबरों से अपडेट रहना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल SBT News को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर।